तो आज बात करेंगे इन्फ्लुएंजा के बारे में, जो कि डिजीज़ है। जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में कहा था कि मैं उस बारे में बात करूंगी, तो चलें उस पर आते हैं। तो welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? सबसे पहले तो thank you so much आप न्यू सब्सक्राइबर्स का, जो कि हुमैरा व्लॉग की तरफ से मेरे चैनल पे आए। Thank you so much आप लोगों का, और thank you so much Humaira का, हुमैरा व्लॉग्स का, जिन्होंने मुझे इतनी सपोर्ट की और उनसे मुझे उनकी शोना शोना मेरे चैनल पे आई और मुझे सपोर्ट के लिए अब वो मेरे चैनल पे उम्मीद करती हूँ रहेंगी। तो चलें जी, बात करते हैं उस डिजीज़ के बारे में। और हम लोग कहीं जा रहे थे तो मैंने कहा जल्दी से रेडी होके पहले अपना व्लॉग रेडी कर लूँ, फिर उसके बाद मुझे टाइम नहीं मिलने वाला और फिर रात हो जाएगी। डिजीज़ बहुत ज़्यादा फैली हुई है, Pakistan में भी है और कंट्रीज़ में भी है और यूएई में भी बहुत ही ज़्यादा फैल गई है ये डिज़ीज़। और ये सेम जैसे कोरोना होता है वैसे ही ये डिज़ीज़ के सिम्टम्स हैं। तो बात करते हैं इन्फ्लुएंजा। ये डिज़ीज़ सेम लाइक जैसे कोरोना है उसी टाइप से सिमिलर है। उसमें भी यही था कि आपको जो सांस लेने में मुश्किल हो रही है, आपसे जो है गले में इतना पेन है और जस्ट इतनी ज़्यादा ब्लॉक हो रही है और फीवर उतर नहीं रहा। एक बार एंड्रिया को कोरोना हो चुका था और जब लास्ट कोरोना मतलब चला गया था तब तब एंड्रिया को कोरोना आया था। उसमें एंड्रिया को तेज़ बुखार हो गया था। जब हमने टेस्ट करवाया तो उसका कोरोना निकला और हम इतना डर गए थे, इतना ज़्यादा डर गए थे क्योंकि वो इतनी ज़्यादा वीक है और वो इतनी स्ट्रांग नहीं है। तो हम दुआएं कर रहे थे कि इसका जो है वैसा हाल ना हो जैसा हमने लोगों का देखा था और इतने लोग, इतनी जानें चली गई। तो बहुत सोचते हुए या बात करते हुए भी डर लगता है उस बारे में। तो बात करते हैं उसी फ्लू के बारे में। अपना बहुत ख्याल रखिए, स्टीम लीजिए, ग्रीन टीज, अदरक वाली चाय, अदरक वाले कावा, ऐसी चीज़ें लीजिए। ठंडी चीज़ें ना खाइए, वैसे तो बर्दाश्त नहीं होती ठंडी चीज़, सर्दी में ज़्यादा अच्छी लगती है, लेकिन बच्चों का ख्याल रखें और जो है अपना बहुत ख्याल रखें क्योंकि ये हवा में ही ये बीमारी फैली हुई है तो सबको ही होती है और चार पाँच दिन लेती है। दवाइयाँ खाएंगे सही हो जाएगी, इतनी ज़्यादा ख़तरनाक नहीं है जैसे कि वो आ, कोरोना था, लेकिन ये डेंजरस तक जा भी सकती है जिसमें इतनी ज़्यादा इम्यूनिटी नहीं होती कि इस डिज़ीज़ को या किसी भी डिज़ीज़ को खुदा ना खास्ता जिसमें इतनी हिम्मत नहीं होती वो वो बर्दाश्त ना कर सके, तो वो कि मैं वो लफ्ज़ नहीं बोलना चाह रही, तो बस खुदा माफ़ करे, हम सबको खुदा सलामत रखे। तो मैंने कहा इस बारे में आपको बता दूं कि हमारे घर में जो है बेला को हो गया, अजीम को स्टार्ट हो गया, चाचू को, फुफ्फो को, सबको हो गया। एंड्रिया का फ्लू जो है एलर्जिक, डस्ट एलर्जिक है, उसकी पूरे बारह महीने पूरा साल उसको जो है छींकें और फ्लू रहता ही है। और मेरा जो है जब से हम यहाँ Dubai आए हैं एसी की वजह से, यहाँ तो अपने यहाँ अपने देखें बंद घर होते हैं, कोई धूप नहीं, कोई कुछ नहीं, तो इसलिए मैं बैल्कनी वाले घर को प्रेफर करती हूँ। लेकिन वो ज़्यादा डेंजरस भी हैं छोटे बच्चों के लिए, और ऐसा कोई सेफ घर, ऐसी कोई सेफ गैलरी हम देख रहे हैं, जैसे हमें कोई घर मिलेगा हम लेंगे ज़रूर। लेकिन इस इस वजह से भी जो है ना फ्लू रहता है, छींकें आती हैं सुबह में और रात में तबीयत ऐसी हो जाती है अजीब सी, और हवा जिस्म को जो है धूप नहीं लगती। विटामिन यहाँ जाके Dubai में आके आते ही आपके विटामिन कम हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपके बंद घरों में रहते हैं की वजह से, और आप हेल्दी फूड इतना ज़्यादा नहीं लेते, आप फ्रोज़न फूड पे जाते हो, आप नगेट्स ये वो और जंक फूड यहाँ पे बहुत खाते हैं लोग और ऐसी चीज़ों में जाते हैं, तो फिर वो चीज़ें जो है बॉडी से जो रही होती हैं वो भी चली जाती हैं। इसमें बस एहतियात है आपको, जैसे उसमें आइसोलेट होना पड़ता है, इसमें आइसोलेट होने की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन अपना ख्याल रखने का बहुत ज़रूरत होती है। स्टीम, नेबुलाइज़र और ऐसी चीज़ें करनी होती हैं और मेडिसिन टाइम पे लेनी होती है, जिसकी वजह से ये सही हो जाता है वक्तन वक्तन। जैसे एक वायरस, एक वायरल आपको जैसे पूरा फैला होता है वायरल, जैसे कहते हैं कि वायरल बीमारी है, सात दिन में, छः दिन में, हफ्ते दस दिन में जाएगी, तो ऐसे ही वो है इन्फ्लुएंजा करके डिजीज़, जो कि इतने ही दिन लेती है, उतने दिन में चली जाती है। कोई डरने की बात नहीं है, लेकिन एहतियात भी करने की बात है। तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। ये छोटी सी वीडियो थी, मैंने कहा आपके लिए बनाऊं ज़रूर, क्योंकि मैंने नेक्स्ट वीडियो में कहा था कि मैं ये वीडियो आपके लिए ज़रूर बनाऊंगी, ताकि आपको इस डिजीज़ के बारे में थोड़ी सी मुझे जो नॉलेज है, क्योंकि मेरे घर में हो चुका है, तो आप लोग एहतियात कीजिए, आपके घर में जिसको भी स्टार्ट हो वो ख्याल रखिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो Comment में ज़रूर बताइएगा, और चैनल की Support के लिए लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा, बेल आइकॉन ज़रूर दबाइएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा, ताकि इस बीमारी से लोग अपना ख्याल रखें। ये बीमारी फैली हुई है पूरे मुल्क में, पूरे मतलब यूएई में भी है।